नमस्कार श्रोताओं, मुख्य प्रादेशिक समाचारों के साथ मैं विभाष कुमार झा। संसद का बजट सत्र 31 जनवरी से शुरू होगा। ये सत्र 9 फरवरी तक चलेगा। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन एक फरवरी को अंतरिम बजट प्रस्तुत करेंगी। राष्ट्रीय स्वच्छता सर्वेक्षण में छत्तीसगढ़ को देश के सबसे साफ सुथरे राज्यों में तीसरा पुरस्कार मिला है। नई दिल्ली में आयोजित समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और उप मुख्यमंत्री तथा नगरीय प्रशासन और विकास मंत्री अरुण साव को यह पुरस्कार प्रदान किया। समारोह में राज्य के पांच नगरीय निकायों रायपुर, महासमुंद, कुम्हारी, आरंग और पाटन को भी स्वच्छ नगर के रूप में पुरस्कृत किया गया। प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी सचिन पायलट ने कहा है कि कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी द्वारा मणिपुर से शुरू की जाने वाली भारत जोड़ो न्याय यात्रा में प्रदेश कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पदाधिकारी भी शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि यह यात्रा देश के वंचित समुदाय को उनके अधिकार का न्याय दिलाने के लिए शुरू की जा रही है। इससे पहले उन्होंने रायपुर के राजीव भवन में पार्टी पदाधिकारियों की बैठक भी ली। अयोध्या में 22 जनवरी को होने वाली श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के दिन छत्तीसगढ़ के मंदिरों में भी विशेष पूजा अर्चना और गंगा आरती के कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर प्रदेश के सभी शिक्षण संस्थानों में 22 अगस्त को अवकाश घोषित किया गया है। भारत स्काउट गाइड की छत्तीसगढ़ इकाई द्वारा राजभवन में राज्य स्तरीय अलंकरण समारोह का आयोजन किया गया। समारोह में राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन ने प्रदेश के सर्वश्रेष्ठ स्काउट और गाइड कैडेटों के साथ ही सर्वश्रेष्ठ रोवर और रेंजर को पुरस्कार से सम्मानित किया। उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा ने कहा है कि प्रदेश में स्व सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं को स्वरोजगार से जोड़ने के लिए राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत विशेष अभियान चलाया जाएगा। स्वामी विवेकानंद की जयंती कल देशभर में राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाई जाएगी। इस अवसर पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने प्रदेशवासियों को शुभकामनाएं दी हैं और प्रदेश में एक बार फिर ठंड का दौर शुरू होने वाला है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में आज से उत्तरी हवाएं चलने वाली हैं। ये थे अब तक के मुख्य प्रादेशिक समाचार। नमस्कार।